किट जो है मेरे सामने आई है तो इस जाद शो रहे हो अभी सही तरीके से व्लॉग में जाने से पहले एक गुड नीज है शेर करनू आप लोगों से कि जिस एटसेंस पिन का मैंने व्लॉग बनाया था कि क्या मुझे पिन मिल जाएगी तो जी हाँ वो जरूरी बेन मुझे होम एड्रेस पे मिल चुकी है और सब्मिट भी हो चुकी है वाव असलाम अलेकुम वैलकॉम बैक टू दू चैनल उमीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे खेरियत से होंगे किसी ने क्या खूब ही कहा है कि जरूरत इजाद की माह है और ये केस मेरे उपर बिल्कुल फिट आता है अब मुझे नहीं पता कि ये जरूरत है या इजाद है लेकिन है क्या आगे बढ़ते है अब बताता हूँ जरूरत इजाद की शुरूआत को ऐसे हुई कि अगर मेरे लोकल पिशावर में जो भाइक है मैं कहने के उनसे शायद चोटी मोटी टेकनिकल मिस्टेक ना होती और मैं बाहर जाता नहीं और आउट आप सिटी जाके मुझे वो प्रॉब्लम ना होती तो शायद ये वाला काम मैं कभी ना सीख पाता तो अभी मैं हूँ शौबा बाजार में और यहां पे मेरी शायद एक या दो लास्ट पाइनल जो टूल है वो मुझे चाहिए तो वो अभी यहां पे मैं चेक आउट करता हूं इन शौप्स में और अमीद करता हूं कि वो मुझे यहां से मिल मारूफ बाजार या मार्केट इसको कह सकते हैं गाडियों से रिलेटेड अगर रिपेर का काम है या कोई भी टूल आपको स्पेर पार्ट बाहर के चाहिए लोकल चाहिए तो यहां से बासा नहीं मिल जाता है अनिवेज शौबाजर का चौक जहां बिलकुल सामने है और यह यहां से मैं शुराद करता हूँ अपना फिलर गेज मुझे चाहिए टिपट को एड़स करने के लिए तो चैक आउट करते हैं आपके मुझे प्राइस भी यहां से अच्छी मिल जाएगी यह बली शौप जो है यह टूल्स के लिहाँ से एक जानत है और यह एक शौप नहीं बल्खे शौबाजर में यहां पर बहुत सारी शौप आपको मिल जाएंगी स्पेर पार्ट से रिलेटेड़ यहां पर हर एक चीज अवैलेवल है और इस्पेशली यहां पर जो चाहिए ह होंगे लेकिन जो फिलर गेज है उसका चेक करते हैं यहां पर मुझे मिल गया है वैसे अफटर बाद मैंने इसकी प्राइज चेक की थी वो मुझे बताया था कि 600 का बेच दें लेकिन आपको 500 का देंगे यहां पर मुझे 350 का बोला है थोड़ी सी बार्गेनिंग हुई तो अराउंड 300 तो 330 में मुझे यह पीलर गेज मिल जाएगा वैसे इससे टैपर्ड की जो अज़स्मिन होती है जो उसकी आप मेयर्मेंट करते हैं उसको मतलब यह पतिया उसमें इसमाल की जाती है तो इसकी प्राइस दन हो गए यह 330 रुपीस की और इसमें जो गेज मुझे मि और इनलेट के लिए पॉइंट एंड यूज करूंगा यह वाली किट जो है मेरे सामने आई है तो इसमें सारी सारी चाहँ चाहँ जो रेगुलर कीज यूज होती है काम में तो मझे आप मिली है अच्छी क्वालिटी है मुझे बाई सब बतारें 2000 फाइनल होगा इसका इसका आपकम जो थोड़ी सी कॉलिटी होगी वह 1850 और तीसरा जो है वह 1700 रुपीज का वो शॉप वाले ने मेरे से एक इंफरमिशन शेयर की आफ दा कैमरा उन्होंने बताया कि जो टूल किट मैंने देखाया उसका एक साइड जो है वह ओपन रहता है दूसरा साइड जो है रहता यू खिल अज़ यहां पर एक मशवरा जरूर देना चाहूंगा कि बेस्ट खरीदारी करने के लिए मार्केट में घूम लिया करें, अपनी रिसर्च पूरी कर लें, उसके बाद जहां से अच्छी कीमत और अच्छी प्रॉडक्ट मिले तो खरीदारी को यकीनी बनाएं, मैं जरा जल्दी में तो ऐसा हुआ, वीवर्स तो इस वक्त मैं एक और शॉप में हूँ और बहुत ही भरी भी माशाला शॉप और लाइटिंग भी खासी बतर है, तो डायरेक्ट में यहीं पे इंडर हुआ, तो फीलर के जो है, मुझे यहां पे 200 रुपए का बताया गया, तो आप लोग जब भ 250 रुपीज का वोकिट भी मिल जाएगा, तो वो फीचर का प्लान है, अब ही चेक आउट करते हैं, कार्बुरेटर क्लीनर जो स्प्रे है, उसकी तरफ जाता है, जी हां तो कार्ब क्लीनर की मुझे ज़रूरत थी और मैंने पहले कहां कि मैं शायद फिर कभी लूंगा लेकि वो मैंने आज ही भाई कर लिया, कलर है वैसे इसका ग्रीन और एम कार्ब क्लीनर है, प्राइस मुझे इसकी मिली है 250 रुपीज तो क्वालिटी वाईस प्राइस मुझे खासी अच्छी लगी तो भाई कर लिया और चोटा सा खर्चा कर लिया, तो ये कीफ को हम कैसे भूल सक है, इससे पहले मैं कापी सारे टूल्स ले चुका हूँ, बलके जो मेरी जरूरत के हैं वो टूल्स मैं ले चुका हूँ, और वो मैंने पिशावर से बाहर किसी और सीटी से लिये थे, लेकिन शायद अगर वो मैं शोबा बाजार इसी मार्किट से लेता, तो मेरे अच्छे अगर यहां से मैं पर्चेज करता तो चलिए अब चलते हैं और आप लोगो जो मजीद टूल्स मैंने लिये और यूज कर रहा हूँ, वो दिखा देता हूँ सबसे पहले लूज टैपिट्स की सही सेटिंग करने के लिए मुझे जिन टूल्स की जरूत पड़ी, तो मैंने खरीदा 24 नमबर का स्पैनर यानी पाना, जो के एक साइट पे चाबी और दूसरी साइट पे रिंग, जिस से टैपिट कैप रिमूव होगी, दूसरे नमबर प पे जेक नट को खोलने के लिए आट और नो नमबर का स्पैनर, चौथे नमबर पे रॉकर को एड़जस्ट करने के लिए टैपिट टी, इसका रोल इंपोर्टेंट और टेक्निकल है, पांचवे नमबर पे सबसे इंपोर्टेंट, फीलर गेज, जिस से टैपिट्स को स्पार्क प्लग को भी एड़जस्ट कर सकते हैं, अब इन तमाम टूल्स को बाइक मेंटिनेंस में यूज कैसे करना है, वो भी आप लोगों से शेयर कर लेता, लेकिन व्लॉग लंबा हो जाना था, तो सोचा वो नेक्स्ट व्लॉग में बने, ताके आप लोग बासानी है, उमीद करता हूँ, आज का व्लॉग आप लोगों को पसंद आया होगा पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अपना ठेर सारा ख्याल रखें, टेक क्यार, गुड़ बाई, म चैंनल क donne, बो